शो माई UAN पे क्लिक करते ही जो मेरा UAN Number है वो यहाँ पर निकल के आ चुका है। यहाँ पर लिखा हुआ है your UAN is. नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप सभी PF मेंबर्स को बताने वाला हूं कि आप किस तरीके से 2022 में अपना UAN Number पता कर सकते हैं, मतलब आप किस तरीके से अपना UAN Number निकाल सकते हैं। बात समझने की कोशिश करिए। कई बार ऐसा होता है ना कि आपने किसी कंपनी में काम किया, अब काम छोड़ने के बाद उस कंपनी ने आपको ना ही तो कोई UAN Number दिया और ना ही तो कोई PF नंबर दिया, है ना। तो ऐसे में PF मेंबर PF निकाले किस तरीके से? या फिर कई बार एक केस और हो जाता है कि कंपनी ने तो आपको UAN Number दिया था, PF नंबर दिया था, लेकिन वो आपसे ही कहीं गुम हो गया, कहीं खो गया, मतलब कि या तो सैलरी स्लिप ही खो गई। तो ऐसे में PF मेंबर PF निकाले तो किस तरीके से निकाले? तो आप सभी PF मेंबर्स को टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। आज की इस वीडियो में आप सभी PF मेंबर्स को इस प्रॉब्लम का, जी हाँ, 101% जेन्युइन सॉल्यूशन बताने वाला हूं। वो भी आप अपना UAN Number घर बैठे अपने मोबाइल फोन की सहायता से निकाल सकते हैं, कहीं जाने की आपको जरूरत ही नहीं पड़ने वाली। तो चलिए फटाफट शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को और चलते हैं अपनी मोबाइल स्क्रीन पर। तो दोस्तों इस वक्त आप लोग देख सकते हो हम लोग PF की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुके हैं। इस वेबसाइट का जो लिंक है वो आप लोग को इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या फिर आप डायरेक्टली गूगल पे जाके भी सर्च कर सकते हैं EPFO मेंबर होम, आप इस वेबसाइट पर पहुंच जाओगे। आप बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा कि आपको करना क्या है। जी हाँ, तो आपको सिंपली नीचे की तरफ स्लाइड डाउन कर देना है, ठीक है। अब यहाँ पर नीचे की तरफ स्लाइड डाउन करते ही आपके सामने यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा, मैंने यहाँ पर टिक लगा दिया इंपॉर्टेंट लिंक्स का, और इसके नीचे भी आपको यहाँ पर पांच ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि activate UAN, know your UAN और ऐसे करके तीन चार ऑन, ठीक है। अब जो हमारे काम का है वो मैं आप लोगों को बताता हूँ। आप लोगों को सिंपली करना क्या है, यहाँ पर नो your UAN पे क्लिक कर देना है। जी हाँ दोस्तों, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं नो your UAN पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आता है। अब आपको सिंपली वो प्रोसेस यहाँ पर करना है जो मैं आपको बताता जाऊँगा, और आपको कुछ भी नहीं करना, सिंपली आपको आपका UAN Number मिल जाएगा। अब देखिए आपको सिंपली यहाँ पर करना क्या है, अपना यहाँ पर आपको एक मोबाइल नंबर फिल करना है। मोबाइल नंबर कौन सा फिल करना है, जो कि आपके Aadhar card से लिंक हो। उसके बाद सिंपली यहाँ पर कैप्चा फिल कर देना है, जो यहाँ पर आ रहा है ना स्मॉल सी टी एट और कैपिटल जी क्यू, ये आपको बिल्कुल अच्छी तरीके से फिल करना है। तो चलिए फटाफट मैं यहाँ पर फिल कर देता हूँ। आप यहाँ पर देख सकते हो जो डिटेल्स है वो मैंने यहाँ पर फिल कर दी। अब हमें सिंपली नीचे दिए हुए रिक्वेस्ट ओटीपी के बटन पर क्लिक कर देना है। अब रिक्वेस्ट ओटीपी के बटन पर क्लिक करते हैं यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ओटीपी सेंड सक्सेसफुली। तो जो भी आपने यहाँ पर मोबाइल नंबर डाला था उस पर एक ओटीपी भेजा गया है। तो चलिए फटाफट मैं ओटीपी यहाँ पर फिल कर देता हूँ। अब जो ओटीपी है मैंने यहाँ पर फिल कर दिया। अब हमें सिंपली दोबारा से एक बार कैप्चा यहाँ पर फिल करना है। तो चलिए कैप्चा मैं यहाँ पर फिल कर देता हूँ। आप लोग देख सकते हो जो कैप्चा है वो मैंने यहाँ पर फिल कर दिया। अब हमें सिंपली नीचे दिए हुए वैलिडेट ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। वैलिडेट ओटीपी पर क्लिक करते ही आप देख सकते हैं ओटीपी वैलिडेशन सक्सेसफुली। अब यहाँ पर प्रोसेस हो चुका है। अब बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा, अब जो भी डिटेल आपके Aadhar card में है, ध्यान रहे ये प्रोसेस उसमें काम करेगा जो 2014 के बाद वाले UAN Number है, 2014 से पहले वाले नहीं, 15, 16, 17, 18, 19, 20 है जो अब तक के हैं उसमें ये काम करेगा प्रोसेस, समझ रहे हो ना, जिसमें आपने Company Me Aadhar card दिया हो। तो सिंपली अब आपको यहाँ पर अपना आ, नाम फिल करना है, डेट ऑफ बर्थ फिल करनी है और आधार नंबर फिल कर देना है, ठीक है ना। अब आपको डिटेल्स वही फिल करनी है जो कि आपके Aadhar card में हो, आधार से मैच होनी चाहिए डिटेल, समझ रहे हो ना आप लोग। अदर अगर आप अलग डिटेल यहाँ पर फिल कर दोगे तो भाई मामला बिगड़ जाएगा, UAN Number नहीं निकलेगा। बिल्कुल आपको अच्छे से आराम से धीरे धीरे ही डिटेल्स फिल करनी है। आप यहाँ पर देख सकते हो जो डिटेल्स है वो मैंने यहाँ पर फिल कर दिए। अब हमें सिंपली बिल्कुल नीचे की तरफ स्लाइड डाउन करना है और यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा शो माई UAN, यहाँ पर मैंने टिक लगा दिया, आप लोग देख सकते हैं। तो चलिए फटाफट आप लोग को यहाँ पर शो माई UAN पे क्लिक कर देना है। अब आप लोग यहाँ पर क्लियरली देख सकते हैं शो माई UAN पे क्लिक करते ही जो मेरा UAN Number है वो यहाँ पर निकल के आ चुका है। यहाँ पर लिखा हुआ है your UAN is is R, ठीक है ना, जो नीचे लिखा हुआ है ना, जो भी अंक है मैंने यहाँ पर ब्लर कर दिया क्योंकि मैं किसी की प्राइवेसी यहाँ पर लीक नहीं कर सकता। तो जो UAN Number है वो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। सिंपली बहुत ही आसान तरीके से आप यहाँ पर अपना UAN Number निकाल सकते हो, चाहे आपका UAN Number खो गया हो, चाहे कंपनी ने दिया ही ना हो, आप किसी भी केस में यहाँ पर आके अपना UAN Number निकाल सकते हो। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। आप देखिए UAN Number तो मिल गया, अब बहुत से PF मेंबर्स कहेंगे इसका पासवर्ड कैसे बनाएं, तो देखिए दोस्तों इसी वीडियो में पासवर्ड बनाना बताऊंगा तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबी हो जाएगी। अगर आप लोग चाहते हैं तो हमें कमेंट करके जरूर बताना हम UAN Number का पासवर्ड किस तरीके से बनाते हैं मोबाइल फ़ोन से घर बैठे, ठीक है ना। ये प्रोसेस भी आप घर बैठे कर सकते हो। मोबाइल फ़ोन से पासवर्ड कैसे बनाएं इसके ऊपर भी एक वीडियो आप लोगों को देखने को मिल जाएगी। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो या इस वीडियो से रिलेटेड आपने कोई डाउट क्वेश्चन किया रही हो तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, या अदरवाइज आप हमें Instagram का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ भी पूछ सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।